नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम पढ़े समास। समास किसे कहते हैं, समास के कितने भेद होते हैं, ये हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उनका लिंक दे दिया जाएगा। पहले आप उस वीडियो को देखिए, उसके बाद इस वीडियो को देखना, तभी आपको समझ में आएगा। इसमें हम पढ़ेंगे कर्मधारय समास, अव्ययी भाव समास और तत्पुरुष समास। कर्मधारय समास और बहुव्रीहि समास में अंतर भी बताएंगे। दोस्तों वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, कहीं पर भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि सभी समास के short tricks भी आपको साथ के साथ दिखाए जाएंगे, समझाई जाएंगी। चलिए शुरू करते हैं। समास छोटी सी दोहराई कर लेते हैं। समास किसे कहते हैं? दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से। जैसे देखिए यहाँ पे नीला है जो कंठ, ये दो से अधिक शब्द है, इनके मेल से जो नया शब्द बनता है उस शब्द को बनाने की जो प्रक्रिया है उसे कहते हैं समास। और समासिक पद किसे कहते हैं? इन शब्दों के मेल से जो नया शब्द बना है, जैसे नीलकंठ, ये नीलकंठ जो है वो है हमारा सामासिक पद। नील को कहते हैं पूर्व पद और कंठ को कहते हैं उत्तर पद। चलिए शुरू करते हैं कर्मधारय समास। कर्मधारय समास में क्या होता है? एक पद विशेषण होता है और दूसरा पद विशेष्य। मतलब यहाँ पर जो समासिक पद होते हैं उनमें विशेषण विशेष्य का संबंध होता है या फिर उनमें उपमेय और उपमान का संबंध होता है। जैसे देखिए नीलकंठ, यहाँ पे कंठ मतलब गला और नील मतलब नीला। यहाँ पे कंठ की विशेषता है कि वह कैसा है? नीला। तो यहाँ पे विशेषण विशेष्य का संबंध है, तो यहाँ पे कौन सा समास हुआ? कर्मधारय समास। इसका विग्रह कैसे करेंगे? नीला है जो कंठ। नवयुवक, नव मतलब नया, युवक नया है जो युवक, इसका विग्रह इस तरह से करेंगे। तो आपने ध्यान दिया होगा कि कर्मधारय में जब विग्रह करते हैं तो हम जो शब्द का प्रयोग करते हैं, नीला है जो कंठ, नया है जो युवक। और इसमें क्या होता है? विशेषण विशेष्य का संबंध होता है या फिर उपमेय उपमान का संबंध भी होता है। और अब उपमेय उपमान क्या होते हैं? देखिए, जब किसी चीज़ की तुलना किसी गुण के कारण की जाती है दूसरी चीज़ से, यहाँ पे उपमान मतलब जैसे कोई प्रसिद्ध चीज़ होती है, जैसे चांद है, चांद क्या है? सुंदर है। हम किसी मुख की, मुंह की तारीफ करते हैं तो हम कहते हैं कि चांद सा सुंदर मुख। तो यहाँ पे चांद क्या होगा? उपमान। और मुख क्या होगा? उपमेय। उपमेय मतलब जिसकी तुलना की जाती है और उपमान जिससे तुलना की जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे उपमेय उपमान का संबंध होगा या विशेषण विशेष्य का संबंध। short trick में क्या आएगा? कर्मधारय समास वहाँ होगा जहाँ उपमेय उपमान या विशेषण विशेष्य का संबंध हो। पॉइंट याद रखना है, कर्मधारय में विशेषण विशेष्य, उपमेय उपमान। देखिए कमल नयन, ये है उपमेय उपमान का संबंध। कमल के समान नयन, मतलब जो नयन है वो किसके समान है? कमल के, क्योंकि कमल एक प्रसिद्ध चीज़ है कोमलता में, सुंदरता में, तो नयन कैसे हैं? कमल जैसे। मृग नयन, मृग भी अपनी सुंदरता के लिए प्रसिद्ध है। तो मृग क्या है इसमें? उपमान और नयन क्या है? उपमेय। मृग के समान नयन। जब उपमेय उपमान का संबंध होगा तो इस तरह से इनका विग्रह होगा। तो याद रखिए कर्मधारय में क्या होगा? विशेषण विशेष्य या उपमेय उपमान का संबंध। ये पॉइंट आप याद कर लीजिएगा। अब बारी आती है अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव समास क्या होता है? इसमें क्या होगा? पहला पद क्या होगा? अव्यय। जैसे कि देखिए आगे चलकर उदाहरण में बताएंगे, पहले परिभाषा पढ़ लेते हैं। अव्यय वे शब्द होते हैं जिन पर काल, वचन, लिंग, पुरुष आदि का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अव्यय क्या होते हैं? जिन पर काल, वचन, लिंग, पुरुष आदि का प्रभाव नहीं पड़ता, जिन पर कोई असर नहीं पड़ता, जिनमें कोई बदलाव नहीं आता काल, वचन, लिंग के अनुसार। ये शब्द जहाँ भी प्रयुक्त किए जाते हैं वहाँ अपने मूल रूप में ही रहते हैं। कुछ अव्यय शब्द ही इन्हें याद कर लीजिएगा, क्योंकि किसी भी शब्द के आगे, आगे अगर ये शब्द लगे हैं तो समझ लीजिए वहाँ पर कौन सा समास है, अव्ययी भाव समास। जैसे यथा, प्र, प्रति, आ, बे, भर, निर, अन आदि। अव्ययी भाव में कौन कौन से शब्द मिलेंगे? जो पूर्व पद होगा वो यथा, प्र, प्रति, आ, बे, भर, निर, अन, इस तरह के शब्द होंगे। इसका पॉइंट क्या होगा कि जो अव्ययी भाव समास है उसमें या तो पहला पद उपसर्ग या अव्यय होगा। पहला पद इसमें क्या होगा? अव्यय या उपसर्ग, और यही प्रधान होता है। अव्ययी भाव समास जैसे नाम से ही पता चलता है, पहला पद अव्यय या उपसर्ग होगा, याद रखिए। जैसे आजन, आ क्या है? उपसर्ग। आजन का विग्रह कैसे करेंगे? जन्म से लेकर, आजन मतलब जन्म से लेकर। नी डर, नी इसमें क्या है? उपसर्ग। बिना डर के इसका विग्रह होगा, निडर मतलब बिना डर के। प्रतिपल, प्रतिपल मतलब प्रति का मतलब होता है हर, तो हर पल इसका विग्रह होगा। तो इनमें पहला पद क्या है? अव्यय या उपसर्ग। तो यहाँ पर क्या हो गया? अव्ययी भाव समास। दोस्तों एक शब्द, एक शब्द है द्वार द्वार। मान लीजिए द्वार द्वार आ गया, अब इसमें कौन सा समास होगा द्वार द्वार में? देखिए द्वार द्वार का मतलब होता है प्रति द्वार, हर एक द्वार की बात हो रही है। तो प्रति लग गया तो इसमें क्या होगा? प्रति द्वार मतलब हर एक द्वार। तो इसमें कौन सा समास होगा? अव्ययी भाव समास। अब पढ़ते हैं तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास के देखिए जिस समास में उत्तर पद, उत्तर पद पर मतलब जैसे घर, रसोई घर में उत्तर पद क्या है? घर। जो उत्तर पद होता है वो प्रधान होता है और पदों के बीच का कारक चिन्ह लुप्त हो जाता है। तत्पुरुष समास का मतलब होता है इसमें कारक चिन्ह का लोप होगा। मेन पॉइंट क्या होगा इसमें? कारक चिन्ह का लोप होगा।
उसे तत्पुरुष समास कहते हैं, जहाँ पर कारक चिन्ह का लोप होगा और उत्तर पद प्रधान होगा। जैसे देखिए रसोई घर, घर ज़रूरी है, रसोई के लिए जो कमरा होता है वो उसे हम घर कहते हैं। कमरा ज़रूरी है, रसोई बिना घर के रसोई कैसे बनाएंगे? तो रसोई घर, रसोई के लिए घर, इसका विग्रह करेंगे तो क्या आएगा? रसोई के लिए घर। तो के लिए क्या है इसमें? कारक चिन्ह। और जब हम इसका समासिक पद बनाते हैं तो इसमें के लिए का क्या हो जाता है? लोप हो जाता है और रसोई घर रह जाता है। देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, तो के लिए क्या है इसमें? कारक चिन्ह। और ये कारक चिन्ह क्या करते हैं, जब हम इनका विग्रह करते हैं तो कारक चिन्ह लगाकर विग्रह कर, करेंगे। राह खर्च, राह के लिए खर्च, तो तत्पुरुष समास में क्या आएगा? कारक चिन्हों का लोप होता है और जब उनका विग्रह करते हैं तो कारक चिन्ह लगाकर विग्रह करेंगे। दोस्तों कारक चिन्हों की जो विभक्तियां हैं, कारकों की विभक्तियों के नाम के अनुसार कारक चिन्ह याद रखिए, इसमें पॉइंट क्या है? कारक चिन्ह। और कारक की विभक्तियों के नामों के अनुसार तत्पुरुष के छह भेद होते हैं। तत्पुरुष के कितने भेद होंगे? छह। कर्ता तो हो, इसमें होगा नहीं, कर्ता के बाद शुरू करते हैं कर्म, कर्ण, संप्रदान, अपादान, संबंध और अधिकरण तत्पुरुष। यदि आपको कारक चिन्ह आते हैं तो आप बहुत आसानी से इसे समझ सकते हैं। देखिए जो कर्म तत्पुरुष है इसमें क्या होगा, कर्म कारक का जो विभक्ति चिन्ह है, कर्म कारक का कारक का विभक्ति चिन्ह क्या है? को। हम कैसे याद करते हैं? कर्ता ने कर्म को, तो कर्म कारक का विभक्ति चिन्ह जो को है उसका क्या होता है, इसमें लोप हो जाता है, मतलब वो छुपा हुआ होता है। जैसे जेब कतरा, तो जेब कतरा में कौन सा विभक्ति चिन्ह छिपा हुआ है? जेब को कतरने वाला। जेब को कतरने वाला कौन? जेब कतरा। तो को का विभक्ति चिन्ह जो है वो यहाँ पर लोप हो जाता है। तो जेब कतरा में कौन सा तत्पुरुष समास होगा? कर्म तत्पुरुष समास। ग्राम आगत, तो ग्राम आगत का मतलब ग्राम को गया हुआ, ग्रामगत ग्राम को गया हुआ, तो यहाँ पर भी को जो है वो कर्म तत्पुरुष है। अगला है कर्ण तत्पुरुष, इसमें करण का जो विभक्ति चिन्ह है से, करण का विभक्ति चिन्ह क्या है? से, इसका लोप हो जाता है तो इसमें करण तत्पुरुष आता है। देखिए शोक आकुल, मतलब शोक से आकुल, अगर इसका विग्रह करेंगे तो क्या आएगा? शोक से आकुल, तो यहाँ पे से का लोप है तो शोक आकुल में कौन सा समास है? करण तत्पुरुष। मन चाहा, मतलब मन से जिसे चाहा, मन से, तो इसमें से क्या है?
करण तत्पुरुष, तो यहाँ पर भी करण तत्पुरुष समास आएगा। संप्रदान कारक, संप्रदान कारक में जब हम किसी के लिए कोई कार्य करते हैं तो वहाँ पर जो के लिए होता है वो संप्रदान का विभक्ति चिन्ह है, और जहाँ पर के लिए का लोप होता है तो वहाँ पर आएगा संप्रदान तत्पुरुष। देखिए देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, तो यहाँ पे के लिए का लोप है देशभक्ति में, तो देशभक्ति में कौन सा समास होगा? संप्रदान तत्पुरुष। रसोई घर, रसोई के लिए घर। विद्यालय, विद्या के लिए आलय, तो इनमें के लिए का लोप है तो यहाँ पे कौन सा समास होगा? संप्रदान तत्पुरुष। अगला है अपादान तत्पुरुष। अपादान में क्या होता है, एक चीज़ दूसरे से अलग होती है, तो इसमें अपादान का जो कारक चिन्ह है वो क्या होता है? से। जैसे कोई चीज़ किसी से पेड़ से पत्ता गिरा, पेड़ से पत्ता अलग हो गया, तो से में क्या होता है, इसमें अलग होने का अर्थ होता है। तो अगर इसमें अलग होने के अर्थ से कोई से का लोप होता है तो वहाँ पे क्या होगा? अपादान तत्पुरुष। जैसे पथभ्रष्ट, पथ से भ्रष्ट, मतलब वो पथ से भ्रष्ट हो गया, अपने पथ से अलग हो गया। चरित्रहीन, चरित्र से हीन। प्रदूषण रहित, प्रदूषण से रहित, तो इसमें अलग होने का भाव आता है और से का लोप है इन शब्दों में, तो ये कौन से समास है? अपादान तत्पुरुष। अब बारी आती है संबंध तत्पुरुष। जहाँ पे संबंध के जो विभक्ति चिन्ह है, जैसे का, के, की, इसका, उसका, तो ये का, के, की क्या है? संबंध कारक के कारक चिन्ह है। तो यदि कहीं पर इनका लोप हो जाता है शब्द में तो वहाँ पर संबंध तत्पुरुष होता है। जैसे गंगा जल, गंगा का जल, तो का का लोप हो गया। घुड़दौड़, घोड़ों की दौड़, तो की का लोप हो गया इसमें। देश का वासी, देशवासी। दीनानाथ, दीनों का नाथ, तो यहाँ पे का का लोप हो गया। तो ये शब्द इनमें कौन सा समास है? संबंध तत्पुरुष समास। तत्पुरुष का अंतिम है अधिकरण तत्पुरुष। अधिकरण से आधार ले सकते हैं। आधार मतलब जब हम किसी चीज़ पर कोई चीज़ रखते हैं, जैसे मेज पर, तो मे पे पर अधिकरण तत्पुरुष के कारक चिन्ह है। और जहाँ पर मे पे पर का लोप हो जाता है वहाँ पर अधिकरण तत्पुरुष समास होता है। जैसे गृह प्रवेश, गृह में प्रवेश, तो मे का लोप हो गया गृह प्रवेश में। घुड़सवार, घोड़ों पर सवार या घोड़े पर सवार, घुड़सवार। सिर दर्द, सिर में दर्द। आप बीती मतलब आप पर बीती, तो इसमें पर, इसमें में, तो मे पे पर का जहाँ पर लोप होगा वहाँ पर अधिकरण तत्पुरुष समास होगा। दोस्तों अब बात करते हैं जो कर्मधारय समास है और बहुव्रीहि समास में। कर्मधारय समास जैसे देखिए नीलकंठ शब्द है, नीलकंठ अगर हम इसका विग्रह करते हैं, नीला है कंठ जिसका, तो जिसका किसका है नीला कंठ? शिव जी का। तो इसमें होगा बहुव्रीहि समास, क्योंकि ना तो इसमें नीला प्रधान है और ना कंठ प्रधान है। कौन सा समास हो गया? बहुव्रीहि समास। नील शिव जी की बात हो गई तो यहाँ पे बहुव्रीहि समास है। लेकिन यदि हम नीलकंठ को ही लिखते हैं, नीला है जो कंठ, मतलब हम उस कंठ की बात कर रहे हैं जिसका रंग नीला है, यहाँ पर विशेषण विशेष्य का संबंध हो जाता है, तो यहाँ पर कौन सा समास आएगा? कर्मधारय समास। तो विग्रह करके हम बहुव्रीहि समास और कर्मधारय समास में अंतर कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।